हेलो फ्रेंड्स, मैं Amit Malviya एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आप एक CSC VLE हैं या आप जो एक ऑनलाइन शॉप संचालक है तो आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसे पोर्टल के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ जिसमें कि आप जो है काम करके काफ़ी अच्छा कमीशन अर्न कर सकते हैं। मतलब आप जो है महीने का पैंतीस से चालीस हज़ार रुपया आप जो है इस वाले पोर्टल से कमा सकते हैं। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो है इस पोर्टल के बारे में कंप्लीटली इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाला हूं, किस तरह से आप यहां पर जो है पैंतीस से चालीस हजार रुपया महीना कमाएंगे, उसका भी पूरा प्रोसेस आपको जो है इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। साथ ही साथ इस वाले पोर्टल पे आपको जो है कौन-कौन सी ऐसी सर्विसेज मिलती है जिनमें कि आप जो है अच्छा काम करके अच्छा इंसेंटिव अर्न कर सकते हैं, वो इन्फॉर्मेशन भी आपको जो है इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। साथ ही साथ आप जो है इस वाले पोर्टल पे अपना रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, किस तरह से आपको जो इस वाले पोर्टल का क्रेडेंशियल मिलेगा, किस तरह से आपको यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा, सारी इन्फॉर्मेशन आपको जो इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को लाइक अभी से कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको इसी तरह का डिजिटल इंडिया से रिलेटेड कंटेंट मिलता रहता है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर मैं सबसे पहले आप लोगों को जो इसका इनकम कैलकुलेटर है वो आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि इस वाले पोर्टल से आप जो है तीस से पैंतीस हज़ार रुपया महीने का आप जो है ईजिली कमा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको जो है बताया गया है, अगर आप जो है पर डे की इनकम आपकी जो है ग्यारह सौ यहाँ पर है तो आप जो है महीने में यहाँ पर ईजिली तीस से पैंतीस हज़ार रुपये की इनकम जनरेट कर सकते हैं। अब दोस्तों ये वाली इनकम को आप जो है कैसे जनरेट करेंगे, आप जो है हर दिन के कैसे ग्यारह सौ तैंतीस रुपये आप जो है इस वाले पोर्टल से कमा पाएंगे, उसके लिए यहाँ पर मैं आपको इसकी सर्विसेज के बारे में बता देता हूँ। जैसे कि आप नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके आएंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस वाले पोर्टल पे अभी तक का जो है सबसे आपको जो है हाईएस्ट इंसेंटिव दिया जाता है, जिसमें कि अगर आप मनी ट्रांसफ़र की सर्विस की बात करें तो मनी ट्रांसफ़र की सर्विस अगर आप जो है एक सर्विस का भी यूज़ करते हैं, आप मान लीजिए यहाँ पर कम से कम पैंतालीस सौ रुपये का मनी ट्रांसफ़र कर देते हैं। वैसे तो दोस्तों अगर आप जो है एक ऑनलाइन शॉप संचालक है तो आपको पता ही होगा कि आपकी शॉप से जो है पर डे के हिसाब से जो है बीस पच्चीस हज़ार रुपये तो ईजिली मनी ट्रांसफ़र हो ही जाता होगा। तो यहाँ पर हम जो है ओनली साढ़े चार हज़ार रुपये की बात कर रहे हैं कि अगर आप जो है मिनिमम कम से कम आप जो है साढ़े चार हज़ार रुपये का भी मनी ट्रांसफ़र करते हैं तो आपको यहाँ पर जो है बीस रुपये का इंसेंटिव जो है दिया जाता है, मतलब हाईएस्ट कमीशन आपको यहाँ पर दिया जाता है ओनली एक ट्रांजेक्शन पे। अगर आप जो है यहाँ पर बीस हज़ार का ही ट्रांजेक्शन कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको जो है आपका जो कमीशन हो जाता है सौ रुपए के आसपास आपका यहाँ पर कमीशन बन जाता है एक ही दिन में, ठीक है ना। एक ही सर्विस के माध्यम से आपको जो है सौ रुपए का कमीशन यहाँ पर मिल जाता है। उसी तरह से AEPS में भी दोस्तों अभी तक का सबसे हाईएस्ट आपको यहाँ पर जो है इनकम दिया जाता है।
आप अगर मान लीजिए यहाँ पर कस्टमर का पैंतीस सौ रुपये विड्रॉल करते हैं तो उस पर आपको जो है दस रुपये कमीशन दिया जाता है, जो कि अब तक का AEPS में सबसे ज़्यादा कमीशन है। जनरली यहाँ पर जो है साढ़े चार हज़ार, पाँच हज़ार रुपये तक आपको जो है सात रुपये ही कमीशन दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर अगर आप बात करें इस वाले पोर्टल की तो इसमें आपको जो है मात्र पैंतीस सौ रुपये के AEPS ट्रांजेक्शन पर आपको जो है दस रुपये का कमीशन यहाँ पर जो है दिया जाता है। उसी तरह से दोस्तों यहाँ पर अगर आप जो है माइक्रो एटीएम से अगर किसी का पेमेंट विड्रॉल करते हैं तो उस पर भी आपको यहाँ पर दस रुपये का कमीशन मिलता है। और यहाँ पर अगर आप जो है किसी भी व्यक्ति का मिनी स्टेटमेंट भी चेक करते हैं तो यहाँ पर आपको जो है उसका भी कमीशन दिया जाता है। साथ ही साथ अगर आप जो है नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर और भी काफ़ी सारी सर्विसेज है, जिसमें कि अगर आप जो है एक मोबाइल रिचार्ज करते हैं तो उस पर भी आपको जो है पाँच रुपये तक का, साढ़े चार से पाँच रुपये का कमीशन आपको यहाँ पर मिलता है। उसके बाद यहाँ पर अगर आप जो है डीटीएच रिचार्ज करते हैं तो उस पर भी आपको जो है चार रुपये तक का कमीशन यहाँ पर दिया जाता है। इलेक्ट्रिसिटी बिल पे पे भी आपको जो है यहाँ पर अच्छा कमीशन प्रोवाइड किया जाता है। उसके बाद अगर आप जो है किसी का गैस बिल पेमेंट करते हैं तो उसके लिए भी आपको यहाँ पर अच्छा कमीशन प्रोवाइड किया जाता है। स्क्रॉल डाउन करके आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर और भी काफ़ी सारी सर्विसेज है। दोस्तों सबसे बढ़िया जो सर्विस है इंश्योरेंस की, जिसमें कि आप जो है मात्र नौ सौ पचास रुपये में कस्टमर का थर्ड पार्टी इंश्योरेंस कर सकते हैं बाइक का। इस पर आपको जो है साठ रुपये का कमीशन यहाँ पर जो है प्रोवाइड किया जाता है। और यहाँ पर अगर आप जो है फोर व्हीलर की बात करें तो फोर व्हीलर में भी आपको जो है चार सौ रुपये तक का कमीशन यहाँ पर आपको प्रोवाइड किया जाता है। एल आई सी प्रीमियम भी अगर आप जो है पे करते हैं तो यहाँ पर आपको जो है पाँच हज़ार आठ सौ रुपये के अगर आप जो है प्रीमियम पे करते हैं कम से कम तो आपको दस रुपये कमीशन यहाँ पर जो है दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है बस टिकट की सर्विस भी मिलती है, डोमेस्टिक फ्लाइट टिकट की सर्विस भी मिलती है, रेल टिकट भी आप जो है यहाँ पर कस्टमर का बुक कर सकते हैं और इन सभी पर आपको जो है अच्छा कमीशन भी यहाँ पर जो है प्रोवाइड किया जाता है। अभी जो है फ्लाइट टिकट के लिए यहाँ पर कोई भी कमीशन नहीं है, ठीक है ना। बाकी अगर आप जो है ट्रेन टिकट वगैरह बुक करेंगे, आईआरसीटीसी का आइडिया अगर आप यहाँ पर ले लेते हैं तो उस पर भी आपको जो है यहाँ पर अच्छा कमीशन दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर अगर आप जो है किसी भी व्यक्ति का इनकम टैक्स पेयर करते हैं, ठीक है ना, तो मान लीजिए अगर आप जो किसी भी व्यक्ति का इनकम टैक्स पे कर रहे हैं तो यहाँ पर आप जो है मात्र एक हज़ार रुपये में उस व्यक्ति का इनकम टैक्स पे कर पाएंगे और यहाँ पर आपका जो कमीशन बनता है वो तीन सौ इक्कीस रुपये के आसपास बनता है, ठीक है ना। टैक्स टू विन के जरिए आप यहाँ पर जो है किसी भी व्यक्ति का इनकम टैक्स भी फील कर सकते हैं, आईटीआर फील कर सकते हैं आप जो सैलरीड पर्सन है उनका, उस पर भी आपको दो सौ रुपये का कमीशन दिया जाता है। पैन कार्ड की सर्विस भी दोस्तों आपको यहाँ पर मिलती है और आपको पैन कार्ड बनाने पर भी जो है यहाँ पर बारह रुपये का कमीशन जो है दिया जाता है। उसी तरह से दोस्तों यहाँ पर और भी काफ़ी सारे कमीशन हैं जिसमें कि आपको जो है काफ़ी सारे कोर्सेज दिए गए हैं जिनमें कि आप जो है कस्टमर का रजिस्ट्रेशन करके अच्छा कमीशन अर्न कर सकते हैं। काफ़ी सारी तो ऐसी सर्विसेज है जिसमें कि आपको तीन हज़ार रुपये तक का कमीशन यहाँ पर दिया जाता है। मात्र पाँच हज़ार रुपये के अगर आप यहाँ पर मिनिमम ट्रांसफ़र करते हैं या इस कोर्स को आप जो है सेल आउट करते हैं तो बत्तीस सौ चालीस रुपये का आपको यहाँ पर जो है कमीशन प्रोवाइड किया जाता है। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पर आप जो है इस वाले पोर्टल से अगर आप पर डे की इनकम देखेंगे तो अगर आप जो है एक भी सर्विस में एक एक भी काम करते हैं तो आप इजीली ग्यारह सौ तैंतीस रुपये यहाँ से कमा सकते हैं पर डे के हिसाब से। अगर आप जो है महीने भर इस वाले पोर्टल पे काम करते हैं तो आपको यहाँ पर तीस से पैंतीस हजार रुपये महीने का इस वाले पोर्टल से आप जो है इजीली कमा सकते हैं।
क्योंकि दोस्तों इसका जो कमीशन है अभी तक का सबसे हाईएस्ट कमीशन है। अब दोस्तों अगर आपको जो इस वाले पोर्टल को लेना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो इस वाले पोर्टल के बारे में बताया गया है, ये वाला जो पोर्टल है सहज सुविधा केंद्र, जैसे कि आप सभी को पता है कि काफ़ी पॉपुलर पोर्टल है और इसमें अभी तक जो है किसी के साथ भी कोई फ्रॉड नहीं हुआ है, कोई चीज़ आपको यहाँ पर सुनने के लिए नहीं मिलेगी। इनका यहाँ पर आपको कस्टमर केयर नंबर भी मिलता है जिनसे कि आप जो है कॉल टू कॉल बात कर सकते हैं, जो भी आपकी क्वारीज है आप उनके साथ जो है सॉर्ट आउट करवा सकते हैं, ठीक है ना। अगर आपको जो इस वाले पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना है तो यहीं पर आपको जो एक रजिस्ट्रेशन का बटन मिल जाता है, आपको रजिस्ट्रेशन वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, तो आपको सिंपली न्यू रजिस्ट्रेशन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। तो अभी आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मित्र रजिस्ट्रेशन का आपको ऑप्शन मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इस वाले पोर्टल को रजिस्ट्रेशन करने के बाद अगर कोई भी अधिकारी आपसे जो है केस की डिमांड करता है, पैसों की डिमांड करता है, तो आपको जो है उनको किसी भी तरह का पेमेंट नहीं करना है। यहाँ पर जो है पेमेंट की फैसिलिटी ऑनलाइन है, मतलब जो पेमेंट आप जब यहाँ पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको जो है ऑनलाइन ही जो पेमेंट आपसे यहाँ पर मांगा जाएगा उसी पेमेंट को आप जो है ऑनलाइन तरीके से करेंगे। बाकी आपको जो है किसी को भी पेमेंट यहाँ पर जो है कैश नहीं देना है, ठीक है ना, कि पोर्टल का आईडी चालू करवाने के लिए, आईडी पासवर्ड के लिए आपको जो है किसी भी तरह का कोई पेमेंट नहीं करना है, ठीक है ना, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको जो अपना ई एन टी टी सिलेक्ट करना होगा कि आप जो है इंडिविजुअल पर्सन इस आईडी को लेना चाहते हैं या आप जो है बिजनेस पर्पज से इस आईडी को लेना चाहते हैं, तो आप सबसे पहले बिजनेस को टिक आउट करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद अब जो स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको जो है कैटेगरी का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पर आप जो है सहज मित्र को सिलेक्टेड रहने देंगे। यहाँ पर आप जो है सबसे पहले अपना एरिया सेलेक्ट करेंगे, आप जो है ग्रामीण क्षेत्र से रहने वाले हैं तो रूरल को सिलेक्ट करेंगे। अगर आप जो है शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो आप जो है अर्बन को टिक आउट करेंगे। उसके बाद आपको जो स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आ जाना है, यहाँ पर आपको कंटिन्यू का बटन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है मोबाइल नंबर, व्हाट्सअप नंबर डालने का ऑप्शन आ जाएगा, आप डाल दीजिए और आप अपना जो ईमेल आईडी है उसको यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आ जाना है, यहाँ पर आपको जो है अपने आइडेंटिटी प्रूफ में एक इन्फॉर्मेशन देनी होगी। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपने नाम की और आपकी डिटेल प्रोवाइड करानी होगी, ठीक है ना, जिसमें कि आपको जो है आपका नाम क्या है, जो आपके आइडेंटिटी प्रूफ पे लिखा है वही नाम आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है, ठीक है ना। स्क्रॉल डाउन करके आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको जो है पैन कार्ड अपलोड कर देना है, यहाँ पर अपना पैन नंबर इंटर करना है, यहाँ पर अपना सैल्यूटेशन सेलेक्ट करना है, फर्स्ट नेम क्या है, मिडिल नेम क्या है आप बताएंगे। स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर लास्ट नेम लिखेंगे, सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपलोड आधार कार्ड का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप जो अपने आधार कार्ड को भी यहाँ पर अपलोड करेंगे। आधार कार्ड के अकॉर्डिंग आपका, आपका नाम क्या है, आधार नंबर क्या है, सारी इन्फॉर्मेशन फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है सेंटर का एड्रेस एंटर करना होगा, जहाँ पर कि आपका सेंटर है, जहाँ से कि आप ऑनलाइन का काम करते हैं, ठीक है ना। उसके बाद आपको जो है जब फॉर्म को आप सबमिट करेंगे तो आपको जो है फॉर्म का रिव्यू बताया जाएगा।
आप रिव्यू में अपनी सारी इन्फॉर्मेशन को चेक करेंगे, उसके बाद आप जो है फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देंगे। जैसे आप फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देंगे तो आपको जो एक रेफरेंस नंबर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अब दोस्तों इस रेफरेंस नंबर के माध्यम से आप जो है अपने रजिस्ट्रेशन स्टेटस को यहाँ पर ट्रैक कर सकते हैं। उसके लिए आप जो है रजिस्टर्ड वाले बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप जो है नो योर रजिस्ट्रेशन वाले बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो एप्लीकेशन आईडी आपको मिला है उसको आप यहाँ पर इंटर करेंगे और यहाँ पर आप जो है सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो एप्लीकेशन का स्टेटस है आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा। दोस्तों जब आपका एप्लीकेशन यहाँ पर अप्रूव हो जाता है तो आपको जो है यूजर क्रेडेंशियल, आपका जो आईडी पासवर्ड है आपके ईमेल पर आपको भेज दिया जाएगा। उसके बाद फिर आप जो है इस वाले पोर्टल को लॉगिन करके इन सारी सर्विसेज में आप अपना रजिस्ट्रेशन करके इन सारी सर्विसेज का आप जो है यूज़ करके अच्छा इंसेंटिव अर्न कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरह से आप जो है सहज सुविधा केंद्र पर अपना रजिस्ट्रेशन करके काफ़ी सारे काम कर सकते हैं और यहाँ पर जितना भी सारा कमीशन आपको दिया जाता है वो बाकी जितने भी सारे पोर्टल है उनसे ज़्यादा दिया जाता है और सहज जो है काफ़ी लंबे समय से चलने वाला पोर्टल है। यहाँ पर जो है किसी भी तरह का फ्रॉड किसी के साथ में आज तक नहीं हुआ है। तो अगर आप जो है इस वाले पोर्टल को लेना चाहते हैं तो आप जो है ले सकते हैं। इसका लिंक आपको जो है हमारे telegram Channel पर भी देखने के लिए मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में ये था सहज सुविधा केंद्र के बारे में कंप्लीटली वीडियो ट्यूटोरियल। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई भी डाउट है आप मुझे comment सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।